Uh, I'm going to start topic 1.4 of chapter number 1. ठीक है, chapter number 1 physical quantities and measurement. ठीक है, class 9th का चैप्टर नंबर 1 पढ़ने लगे हैं, Physical quantities and measurements. ये मैंने आप लोगों को, अ, फर्स्ट Lecture में इसके बारे में डिटेल से बताया था कि Physical quantities क्या होती हैं। All those quantities which are measurable, ठीक है, ऐसी क्वांटिटीज़ जो मेजरेबल हों, ठीक है, और उनको मेजर, अ, उनकी मेजरमेंट के लिए सम इंस्ट्रूमेंट रिक्वायर होंगे। क्लियर? तो ये तो हमारे पास, अ, इसका चैप्टर का इंट्रोडक्शन था। अब हम आते हैं, उसके बाद हम लोगों ने introduction to Physics पढ़ा, अ, Physical quantities पढ़ा, ठीक है, और इंटरनेशनल सिस्टम ऑफ यूनिट पढ़ा, ठीक है, ये सारे, अ, ये थ्री टॉपिक्स पढ़े। आज हम पढ़ेंगे topic number 1.4, that is prefixes. Topic 1.4 that is prefixes, prefixes, ठीक है, इसको आज हम डिटेल से स्टडी करने वाले हैं। प्री मीन पहले, ठीक है, पहले यानी कि प्रायोरिटी पे जो आए, प्रायोरिटी पर जो चीज़ आए, ठीक है, और फिक्स मीन फिक्स कर दिया जाता है ये बिफोर यूनिट्स, ठीक है, ऐसी चीज़ या कोई ऐसी चीज़ जो यूनिट से पहले फिक्स कर दी गई हो तो that is called the prefixes. तो इसको हम कहेंगे prefixes. अब अगर हम देखें कि हमारे पास एक बड़ी, अ, वैल्यूज़ होती हैं या कोई लार्जर वैल्यूज़ होती हैं तो उसको हम क्या करते हैं, अ, prefixes में हम डिस्क्राइब करते हैं। अब लार्जर वैल्यूज़ को हम, अ, शॉर्ट फॉर्म में जब लिखते हैं तो वो क्या होता है हमारे पास prefixes. अब यहाँ पर हम देखेंगे कि कैसे हम लार्जर वैल्यूज़ को और कैसे स्मॉलेस्ट वैल्यूज़ को शॉर्ट फॉर्म में लिखते हैं, तो जब जाके वो prefixes बनते हैं। अब larger values like, uh, mass of earth की बात कर लें, mass of earth is 6 multiply ten to raise twenty four gram. Mass of earth is 6 multiply ten to raise twenty four gram. अगर हम इसको ओपन करके लिखना चाहें तो 6 के आगे 24 जीरोज आएंगे, ठीक है, लाइक, लाइक, uh, इस तरह 0 0 up to so on 0 24, ठीक है, हम 6 के आगे 24 जीरो लगाएंगे। अगर हम इस फॉर्म में लिखेंगे तो इस फॉर्म में क्या होगा, हमारे पास एक्यूरेसी नहीं रहेगी, ठीक है, और कोई अथेंटिक रिजल्ट नहीं आएगा। तो इसलिए हम, हम क्या करते हैं, तो ऐसी वैल्यूज़ लिखने की बजाय हम इसको शॉर्ट फॉर्म में लिखते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है, अगर हम किसी स्मॉलेस्ट वैल्यूज़ की बात करें, स्मॉलेस्ट वैल्यूज़ में अगर आप देखें कि न्यूक्लियस का मास है या प्रोटॉन का मास है तो ये, अ, माइनस में वैल्यूज़ होती हैं इनकी, ठीक है। तो माइनस थर्टी फोर बहुत ही स्मॉलेस्ट वैल्यू है। अब हम माइनस थर्टी फोर को ऐसे नहीं लिखेंगे कि zero point zero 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 up to so on थर्टी फोर जीरोस तक हम उसको मूव करवाएंगे, बिल्कुल नहीं। अगर हम इस फॉर्म में लिखेंगे तो इसमें एक्यूरेसी के चांसेस कम होते हैं और एक अथेंटिक रिजल्ट भी नहीं आता। और दूसरी बात यह है ये टाइम कंज्यूमिंग भी है। अगर हम इस शॉर्ट फॉर्म में लिखेंगे तो उससे हमारे पास जो है टाइम सेव होगा। अगर इस फॉर्म में हम लिख रहे हैं तो ये टाइम कंज्यूमिंग है और हमें रिजल्ट भी बेटर नहीं दे रहा, ठीक है। तो ये इन इस तरह की वैल्यूज़ को अगर हम शॉर्ट फॉर्म में लिख रहे होते हैं या तो वो prefixes में आता है या साइंटिफिक नोटेशन में आता है। अब अगर आप देखें कि जो मल्टीप्लायर्स हैं हमारे पास, इस ये कोई ना कोई आ, मतलब किसी ना किसी वैल्यू के अंडर आता है, ठीक है, या किसी ना किसी prefixes के अंडर आ रहा होता है। लाइक अगर हम किलो की बात करें, किलो, तो हम देखें कि इसके इसके Multiples में टेन के Multiples में कितने हैं, टेन की पावर थ्री। यानी कि हम अगर कहें कि हमें इतने किलो चीज़ चाहिए, इतने किलो वैल्यू चाहिए, इतने किलो चीज़ चाहिए, तो उसका मतलब होता है कि इसमें टेन की पावर थ्री आ रही है, ठीक है, यानी कि इसमें Multiples कितना है, टेन टू रेस थ्री। इसी तरह अगर हम इसकी एग्जांपल ले लें ट्वेंटी थाउजेंड, ठीक है, ट्वेंटी थाउजेंड ग्राम, ट्वेंटी थाउजेंड ग्राम, ठीक है। अब अगर आप देखें इसको हम ट्वेंटी थाउजेंड ग्राम को हम एक शॉर्ट फॉर्म में लिखने लगे हैं तो उसको शॉर्ट फॉर्म में कैसे आएगा और वो किस तरह prefixes को रिप्रेजेंट कर रहा होता है। तो ये जो थ्री वैल्यूज़ हैं वो होता है ten to raise multiply ten to raise three gram, ठीक है। अब ऑब्वियसली बात है, ये हमने मैंने अभी भी आपको बताया है कि टेन टू रेस थ्री जो है this is equal to one kilo, ठीक है, तो ट्वेंटी के जी, ठीक है। तो देखिए हमने ट्वेंटी थाउजेंड ग्राम को एक शॉर्ट फॉर्म में लिख दिया है, तो ये हमारे पास है prefixes ट्वेंटी, और जो ऐसा यूनिट से पहले जो हमारे पास जो वैल्यू आती है या जो चीज़ आती है वो होते हैं हमारे पास prefixes. Prefixes kilo, mega, giga, hecto, femto, pico, ये सारा कुछ prefixes है। हम उसको नेक्स्ट टेबल अभी डिस्क्राइब करेंगे, ये टेबल डिस्कस करेंगे, उसमें बताएंगे, ठीक है। तो इस तरह हम क्या कहते हैं कि prefixes को हम एक स्टैंडर्ड फॉर्म में लिख रहे होते हैं, एक शॉर्ट फॉर्म में करके लिख रहे होते हैं। एक और बात जो इम्पॉर्टेंट चीज़ है, prefixes जो है वो डबल दो यानी कि टू टाइम यूज़ नहीं होता, दो दो हम prefixes को कभी भी नहीं लिखते एक क्वेश्चन में। लाइक अगर हम बात करें किलो किलो ग्राम, तो ये क्या होता है, यहाँ पर के के यानी कि के kilo kilo two time use हुआ है, तो दिस इज़ अ रॉन्ग, ठीक है, क्योंकि ये prefixes को फुलफिल नहीं कर रहा होता। तो अगर हम कहें मेगा मेगा ग्राम, ठीक है। तो दिस इज़ रॉन्ग, ये भी prefixes को फॉलो नहीं कर रहा होता, उसके, अ, जो कंडीशन है prefixes की उस पर अप्लाई नहीं हो रहा होता। Prefixes की कंडीशन ये है कि टू टाइम, अ, जो prefixes हैं वो अप्लाई नहीं होंगे किसी क्वेश्चन पे, तो इसलिए या तो आएगा मेगा ग्राम या केजी ग्राम, लाइक इस तरह की वैल्यूज़ आएंगी, तो डबल prefixes यूज़ नहीं होगा, दैट्स इट। अब हम जा रहे हैं टेबल को डिस्क्राइब करने, ठीक है। अब टेबल को डिस्कस करेंगे और टेबल में हम डिफरेंट टाइप्स के prefixes को पढ़ेंगे। अब, अ, prefixes में क्या होता है, इसके सिंबल हम यूज़ कर रहे होते हैं। सबसे पहले हम टेबल की तरफ आ रहे हैं। <coughs> टेबल जो है वो आपके बुक में 1.3 है, ठीक है, और पेज नंबर 8 पर है। Prefixes, prefixes, सिंबल और मल्टीप्लायर्स, मल्टीप्लायर्स, ठीक है। तो ये हमारे पास है। अब prefixes, अगर ज-, जब हम prefixes पढ़ेंगे तो उसके बाद हमें एग्जाम्पल, उससे रेलिवेंट एग्जाम्पल पढ़ना बहुत ही आसान हो जाएगा, ठीक है। तो अब prefixes में क्या है, हम यहाँ पर देखें prefixes पढ़ क्यों रहे हैं। अब यहाँ पर सिंबल की बात आ गई। अगर आप देखें सिंबल जो है वो मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, ठीक है। अगर हम कोई न्यूमेरिकल करते हैं या कोई एक्सपेरिमेंट परफॉर्म करते हैं, उसमें न्यूमेरिकल की वैल्यू लिखते हैं, लेकिन न्यूमेरिकल की वैल्यू आ गई है 200, ठीक है। न्यूमेरिकल की वैल्यू 200 है, इसे हम फोर्स की वैल्यू फाइंड आउट करें, फोर्स की वैल्यू है आई है 200। जब तक हम इसके साथ कोई यूनिट नहीं लिखेंगे तो हमें कैसे पता चलेगा कि आया हम फोर्स की वैल्यू निकाल रहे हैं, किस चीज़ की वैल्यू निकाल रहे हैं। अब हम अगर यूनिट भी लिखते हैं, ठीक है, तो उसमें, अ, इसका फोर्स का यूनिट होता है न्यूटन, तो हम न्यूटन की पूरी स्पेलिंग यानी कि पूरा, अ, वर्ड नहीं लिख रहे होते न्यूटन का, तो उसके लिए हम क्या करते हैं, न्यूटन का जो सिंबल है कैपिटल एन उसको राइट कर रहे होते हैं, ठीक है। तो दिस इज़ अ सिंबल, हम पूरा वर्ड नहीं लिखेंगे न्यूटन का, हम जस्ट इसका सिंबल राइट डाउन करेंगे यहाँ पे। तो इसलिए हमारे पास जो सिंबल है वो मोस्ट इम्पोर्टेंट है, हम पूरी पूरी वैल्यूज़ कहीं भी नहीं लिख रहे होते, हम सिंबल को ही डिस्क्राइब कर रहे होते हैं। अब आते हैं हम टेबल की तरफ। ये आपकी बुक में पेज नंबर, अ, 7 पे है टेबल। फर्स्ट वन इज, अब ये prefixes और उसके सिंबल और उसके मल्टीप्लायर दिखेंगे। फर्स्ट इज एग्जा, एग्जा को, अ, का जो सिंबल है कैपिटल ई है, ठीक है, और उसका जो मल्टीप्लायर्स है टेन टू रेस एटीन। नेक्स्ट है पीटा, पीटा उसका सिंबल है पी, ये है, इसका मल्टीप्लायर्स है टेन टू रेस ट्वेल्व और फिफ्टीन, सॉरी फिफ्टीन।
और है इसके बाद टीरा, उसका सिंबल कैपिटल टी और टेन टू रेस टू। अच्छा, यहाँ पर आप लोगों ने, अ, बिल्कुल नहीं भूलना, ये जो हमारे पास टीरा है ये इसको कैपिटल टी से रिप्रेजेंट कर दिया जाता है। समटाइम वो स्मॉल टी लिख रहे होते हैं, लेकिन स्मॉल टी जो है वो रिप्रेजेंट कर रहा होता है टाइम को, ठीक है। अक्सर स्टूडेंट इस बात में कंफ्यूज हो जाते हैं, आ, इसलिए आप लोगों के पास जो सिंबल गिवन है वही आप लोगों ने यूज़ करने हैं। Tera, giga, giga, giga is the symbol of capital G, ten to raise nine, mega, capital M, ten to raise six, ठीक है। उसके बाद है किलो, किलो का सिंबल है capital K, ten to raise three. अब यहाँ पर एक बा-, एक चीज़ आप लोगों को बता दी चलो, ये जो किलो है इसका सिंबल कैपिटल के होता है और जो स्मॉल के होता है वो केल्विन का सिंबल होता है, ठीक है। इन दोनों को आप लोगों ने, अ, अच्छी तरह माइंड में क्लियर कर लेना है और इनका डिफरेंस जो है वो भूलना नहीं है। जो कैपिटल के है वो, अ, is represented to kilo and जो स्मॉल के is represented to kelvin. Hecto, hecto small h and is a multipliers of 10 to raise 2. Deca, DA is a symbol of 10 to raise 1, ठीक है। नेक्स्ट है, यहाँ पर हम सिंबल लिख लेते हैं डीका, बस centi, centimetre, centi mean centimetre, small c 10 to raise <clears throat> minus 2. Next one is milli, small m, symbol small m और 10 to raise minus 3. Next है माइक्रो, माइक्रो जिसको हम म्यू कहते हैं, ठीक है, समटाइम हम म्यू भी कहते हैं। उसके बाद nano, nano N 10 to raise minus 9, pico small p 10 to raise minus 12, femto F 10 to raise minus 15 और atto A 10 to raise minus 18। अब यहाँ पर आप लोग देखें, ये जो हमारे पास है ten to raise eighteen, ten to raise fifteen. अब इसमें बहुत से मल्टीपल्स ऐसे हैं जो मिसिंग हैं, ठीक है, वो यहाँ पर नहीं है। तो इट डजेंट मीन कि वो एग्जिस्ट ही नहीं कर रहे, no, it does not mean कि वो एग्जिस्ट ही नहीं कर रहे, वो एग्जिस्ट कर रहे हैं लेकिन, अ, prefixes में एग्जिस्ट नहीं कर रहे, क्योंकि, अ, बहुत से मल्टीप्लायर्स ऐसे हैं जिनको अभी तक नाम नहीं दिया गया, ठीक है, वो उनको हम नेक्स्ट टॉपिक साइंटिफिक नोटेशन में यूज़ करेंगे। लेकिन इट डजेंट मीन कि जो यहाँ पर मल्टीप्लायर्स नहीं हैं तो इट डजेंट मीन कि वो यूज़ ही नहीं हो रहे, वो, वो, अ, मतलब एग्जिस्ट ही नहीं कर रहे, वो एग्जिस्ट हो रहे हैं। लाइक आप एग्जाम्पल लें, बो-, अ, न्यू बॉर्न बेबी, ठीक है, जब हाँ हम उसको नेम नहीं दे रहे होते तो इट डजेंट मीन कि वो एग्जिस्ट ही नहीं कर रहा था, नो, वो एग्जिस्ट कर रहा होता है, बिल्कुल वो एग्जिस्ट कर रहा होता है, लेकिन ये है अभी हमने उनको नाम नहीं दिया होता। तो यहाँ भी यही चीज़ है, ऐसे मल्टीप्लायर जिसको हमने नेम नहीं दिया तो वो क्या है, आ, उसको हम साइंटिफिक नोटेशन में यूज़ करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर बहुत सारे, अ, prefixes हैं जो न्यूमेरिकल्स में, प्रैक्टिकल्स में बहुत ज़्यादा यूज़ होते हैं, like, uh, giga, mega, kilo, centi, milli, micro, nano, pico. तो these are the prefixes, these are the important prefixes. और यही prefixes जो हैं, और य-, वैसे तो और भी बहुत सारे यूज़ होते होंगे, लेकिन जो मोस्ट इम्पोर्टेंट है तो, अ, ज-, जो क्या कहते हैं prefixes के सिस्टम को ज़्यादा रन कर रहे हैं तो वो कौन से हैं, गीगा, ठीक है, giga, mega, kilo, centi, milli, micro, nano and pico. अब हम इसके एग्जांपल्स देख लेते हैं कि, अ, ये prefixes में, prefixes जो है एग्जांपल्स में कैसे यूज़ हो रहा है और कहाँ कहाँ यूज़ हो रहा है। अगर हम एग्जांपल लें, लाइक, अ, एग्जांपल ले लेते हैं हम, अ, two hundred, हन-, अ, टू हंड्रेड एंड हंड्रेड, ठीक है। तो अब हम अगर इसमें देखेंगे कि prefixes हम इसमें किस तरह यूज़ करें, या तो हम ये वाली एग्जांपल ले लेते हैं टू लाख, ठीक है, टू लाख ग्राम। अब टू लाख ग्राम में हम prefixes को किस तरह ऐड कर रहे हैं, टू हंड्रेड, ठीक है। अब देखें <clears throat> हमारे पास ये थ्री वैल्यूज़ जो हैं वो किसके इक्वल हैं, टेन टू रेस थ्री, अब यहाँ फोर और फाइव। अब यहाँ पर हमारे पास फोर और फाइव मल्टीपल्स एग्जिस्ट नहीं कर रहे, अगर फोर और फाइव मल्टीपल एग्जिस्ट कर रहे होते तो हम यहाँ इसको ज़रूर लिखते। इसलिए अब हमारे पास जो चीज़ एग्जिस्ट कर रही है हम उसको ला-, ज़रूर लिखेंगे, ठीक है, वो चीज़ तो नेसेसरी है। <coughs> सॉरी, तो यहाँ पर टे-, अ, three zeros ten to raise three gram, जो हमारे पास टेन टू रेस थ्री है वो किस चीज़ के इक्वल है, किलो, ठीक है, टू हंड्रेड किलोग्राम। तो ये हम लोगों ने एक लार्ज वैल्यू को एक स्मॉलेस्ट वैल्यू में कन्वर्ट कर दिया बाय यूजिंग prefixes, ठीक है। Prefixes यूज़ करते हुए हमने इसको लार्जर वैल्यू को स्मॉलर वैल्यू में कन्वर्ट कर दिया है। उसके बाद अगर आप एग्जांपल लेकिन देखें एक स्मॉलेस्ट वैल्यू की, स्मॉलेस्ट वैल्यू लाइक <clears throat> Zero point zero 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 four two, ठीक है, ग्राम। अगर आप इसकी बात करें, इसमें हम इसको कैसे चेंज करेंगे? अच्छा, prefixes की एक मेन बात जो है वो मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। जब हम पॉइंट को मूव करवा रहे होते हैं तो पॉइंट को वहाँ तक मूव करवाना होता है जहाँ पर कोई भी एक नॉन ज़ीरो डिजिट हो, ठीक है। Prefixes का ये रूल है कि पॉइंट को हम उधर तक मूव करवाएंगे जहाँ तक ये एक नॉन ज़ीरो डिजिट है। अब कैसे इसको देखेंगे? अ, यहाँ पर अगर पॉइंट, यहाँ पर, अ, कुछ पॉइंट नहीं है या यहाँ पर कोई वैल्यू नहीं है तो इसमें यहाँ पॉइंट है, पॉइंट के बाद ज़ीरोज एग्जिस्ट कर रहे होते हैं, ठीक है। अगर हम पॉइंट को अ, अगर ये इस पॉइंट को हम यहाँ पर मूव करवाएं, ठीक है, वन प्लेस मूव कराएं, ठीक है, सेकंड प्लेस मूव करवा रहे हैं, थर्ड प्लेस, फोर्थ प्लेस, ठीक है। अच्छा, उसके बाद आप देखें, अ, यहाँ हमारे, हमारे पास थ्री ज़ीरोज़ हैं और फोर जो है हमने पॉइंट को नॉन ज़ीरो डिजिट तक मूव कराना है, हमारे पास फोर डिजिट एग्जिस्ट नहीं कर रहे, तो इसलिए हम यहाँ क्या करेंगे, यहाँ हम टू ज़ीरोज़ लगाएंगे, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो फोर, यानी कि point one place, other place and third place, यानी कि थ्री वैल्यूज़ आ रही हैं। तो इट्स मीन फोर पॉइंट टू मल्टीप्लाई टेन टू रेज माइनस थ्री ग्राम, ठीक है, पॉइंट पॉइंट और ये इस यहाँ पर हमने मूव कर दिया इसको, ठीक है, four point two multiply ten to raise minus three. अब टेन टू रेज माइनस थ्री जो है वो prefixes, कौन सा prefixes है, ten to raise minus three, this is equal to milli, ठीक है, तो milligram, this is a prefixes, ठीक है, milli, this is the prefixes. तो इसलिए हमने स्मॉलेस्ट वैल्यू से इसको एक स्टैंडर्ड वैल्यू में कन्वर्ट कर दिया है। अगर हम पो-, अ, ये पॉइंट की बात करें, पॉइंट की मूवमेंट की बात करें कि किस तरह हमारे पास ये टेन की पावर माइनस आती है और किस तरह टेन की पावर जो है वो प्लस में आती है। अगर हम पॉइंट को राइट साइड पे मूव करवा रहे हैं तो हमारे पास जो वैल्यू आएगी या हमारे पास जो, अ, टेन का के मल्टीपल्स के साथ साइन आएगा वो negative में आएगा। अगर हम बात करें कि पॉइंट को हम लेफ्ट साइड की तरफ मूव करवा रहे हैं लाइक टू हंड्रेड हंड्रेड ग्राम, ठीक है, अगर पॉइंट को हम लेफ्ट साइड की तरफ मूव करवाएंगे तो हमारे पास जो साइन है वो पॉजिटिव में आएगा। किस तरह, अब यहाँ पर को-, कुछ नहीं है तो इट्स मीन यहाँ पॉइंट है उसके आगे ज़ीरो ज़ीरोज़ हैं, ठीक है। अब पॉइंट को हम यहाँ मूव करवा रहे हैं, one place, second place, third place, fourth place, fifth place, ये डिपेंड ऑन मी, ठीक है, कि मैं इसको कहाँ तक इसको मूव कराती हूँ। अगर मैं थ्री वैल्यूज़ तक मूव करवाती हूँ तो इट्स मीन टू हंड्रेड, ठीक है, तो हमारे पास वन टू थ्री, तो it's mean ten to raise plus three आ जाएगा एंड ग्राम, और टेन टू रेस प्लस थ्री किसके इक्वल है, which is equal to kilo, ठीक है, which is equal to kilo, two hundred kilogram. तो यहाँ पर अगर आप देखें टेन जो है उसकी पावर क्या है, प्लस थ्री, तो यह अगर मैंने पॉइंट को लेफ्ट साइड पे मूव कराया तो इस जिसकी वजह से हमारे पास टेन में टेन के ऊपर जो साइन आ रहा है वो पॉजिटिव में है, ठीक है, पॉजिटिव। अगर हम पॉइंट को राइट साइड की तरफ मूव करवा रहे हैं, ठीक है, तो हमारे पास साइन नेगेटिव आएगा। अगर हम पॉइंट को लेफ्ट साइड मूव करा रहे हैं तो पॉइंट पॉजिटिव में आएगा, ठीक है। यहाँ पर हम लोगों ने क्या पढ़ा, prefixes पढ़ा। Prefixes जो है वो ऐसा यूनिट से पहले जो चीज़ ऐड होती है तो दैट इज़ कॉल्ड prefixes. फिर उसके बाद हमने इसका टेबल्स पढ़ा कि prefixes के टेबल क्यों ज़रूरी है हमारे पास। Prefixes का टेबल पढ़ते हुए हम इसकी हम लोगों ने इसकी एग्जांपल्स देखी, ठीक है। यहाँ पर बहुत सारे prefixes हैं और जो मेन prefixes हैं जो मोस्टली मोस्ट कॉमन यूज़ होते हैं न्यूमेरिकल्स में, प्रैक्टिकल्स में, वो वो कौन से हैं, giga, mega, kilo, centi, milli, micro, nano and pico, ठीक है। तो उसके बाद हम लोगों ने इसकी एग्जांपल्स देखी। एग्जांपल जो हम लोगों ने लार्जेस्ट वैल्यू को कन्वर्ट किया prefixes में, स्मॉलेस्ट वैल्यू को कन्वर्ट किया prefixes में, फिर हम लोगों ने इसकी पॉइंट की मूवमेंट देखी। अगर पॉइंट की मूवमेंट राइट साइड पे आ रही है तो सिंबल जो है, साइन जो है वो नेगेटिव आ रहा है, ठीक है। अगर पॉइंट की मूवमेंट लेफ्ट साइड पे है तो हमारे पास साइन जो है वो पॉजिटिव है। तो that was the end of the topic. Thank you so much.